Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Number System के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की जो परीक्षाओं के लिए बहुत उपयोगी हैं। तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। अंत तक आप वीडियो को देखेंगे तो ज़रूर आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है, एक से लेकर तीस तक सभी संख्याओं का योग ज्ञात करो। एक से लेकर तीस तक सभी संख्याओं का योग ज्ञात करना है, जैसे कि एक हो, दो हो, तीन, चार, ऐसे कहाँ तक जाएगा दोस्तों? ये तीस तक जाएगा। एक से लेकर तीस तक की बात कर रहा है, एक से लेकर तीस तक सभी संख्याओं का योग क्या होगा वो हमें बताना है। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको बता दूं, आपको क्या फाइंड करना है, योग फाइंड करना है। एक तो ये तरीका है कि एक से लेकर तीस तक सभी संख्याओं को लिखिए, फिर सभी को योग कीजिए, एक और दो, तीन और तीन, छः, चार, दस, इस तरीके से योग करते जाइए। एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका हम बताते हैं आपको क्या है, सिंपल तरीका, सबसे आसान, ठीक है, योग फाइंड करने का। आपको सबसे पहले तो ये देखना है कि जो हमको संख्याएं दे रखी हैं उनके बीच का अंतर कैसा है। अंतर कैसा है, एक और दो में एक का अंतर, दो और तीन में एक का अंतर, तीन और चार में एक का अंतर, अंतर समान है। जब अंतर आपका समान रहेगा तो ट्रिक ये है कि आपको क्या करनी है, फर्स्ट वाली संख्या लेनी है प्लस लास्ट वाली संख्या लेनी है और डिवाइड कर देना है दो से, और जितनी संख्या उतनी से मल्टीप्लाई आपको कर देना है। नहीं आई बात समझ में, अभी आ जाएगी। फर्स्ट संख्या कितनी है, आप कहेंगे सर एक है तो एक ले लेंगे, प्लस लास्ट संख्या कितनी है, तीस है तो तीस ले लेंगे, डिवाइड कर देंगे हमेशा दो से और मल्टीप्लाई करेंगे जितनी संख्या है उतने से। तो ये संख्या कैसी है, लगातार है, एक से लेकर तीस तक लगातार संख्या है। तो एक से लेकर तीस तक कितनी संख्या हो जाएंगी, आप कहेंगे सर तीस ही तो हो जाएंगी, बिल्कुल सही है। तो एक और तीस कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा इकतीस बटे में दो मल्टीप्लाई कितना, तीस। दो से मैं तीस को काटूंगा, पंद्रह बार में कटेगा, पंद्रह एकम पंद्रह का पाँच कैरी का वन, पंद्रह त्रिक का पैंतालीस और कैरी का वन कितना हो जाएगा छियालीस। तो चार सौ पैंसठ आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, जो कि पहले ऑप्शन में दोस्तों दे रखा है। मैं उम्मीद करता हूं सभी की समझ में बात बहुत अच्छे से आ गई होगी। अगर किसी की समझ में नहीं आई है तो परेशान मत होइए, परेशान मत होइए, वीडियो को अंत तक देखिए, बस सब कुछ अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, अस्सी तक सभी सम संख्याओं का योग कितना होगा। अस्सी तक कैसी संख्या है, सम। तो सबसे पहली संख्या क्या आएगी, दो, फिर चार, फिर छः, फिर आठ, फिर दस। इसी तरीके से कहाँ तक की बात कही है उसने, बात कही है अस्सी तक सम संख्या है। तो पहली सम संख्या दो से स्टार्ट होगी और हम कहाँ तक जाएंगे, अस्सी तक जाएंगे। ठीक है, अब देखिए क्या पूछ रहा है, योग पूछ रहा है।
आपसे योग पूछ रहा है, अंतर कैसा चेक करेंगे? दो और चार में दो का अंतर, चार और छः में दो का अंतर, छः और आठ में दो का अंतर, आठ और दस में दो का अंतर। अंतर आपका समान चल रहा है तो ट्रिक मैंने क्या बताई, first plus last divided by two, यही तो बताया। तो फर्स्ट क्या है दो प्लस लास्ट क्या है आपका अस्सी डिवाइडेड बाई दो है, और मल्टीप्लाई करेंगे जितनी संख्या है उतने से। तो दो से लेकर अस्सी तक कितनी संख्या हो गई, आप बोलेंगे अस्सी हो गई तो गलत हो जाएगा। अस्सी संख्या है ना, बात किसकी की है उसने, उसने बात की है दोस्तों आपसे सम संख्या की। तो अस्सी संख्या में क्या होगा दोस्तों, चालीस आपकी सम संख्या होंगी और चालीस आपकी विषम संख्या होंगी। चालीस क्या होंगी दोस्तों, सम संख्या, और चालीस क्या होंगी, विषम संख्या। आई बात समझ में, कैसे होंगी? देखिए दो के बाद में तीन छोड़ा गया है, विषम को छोड़ा गया है, सम को लिया गया। चार के बाद में जो पांच आती है विषम, उसको छोड़ा गया है। अगर हमारी एक से लेकर लगातार अस्सी तक संख्या होती तब अस्सी संख्या होती, लेकिन यहाँ पर सिर्फ सम की बात कही गई है। तो जब अस्सी संख्या है टोटल तो उसमें से सम संख्या होंगी चालीस, याद रखिएगा। ठीक है, कोई भी संख्या हो, पचास हो तो उसमें सम कितनी होंगी, पच्चीस, साठ हो सम कितनी होंगी, तीस होंगी, तीस ही सम होंगी, तीस ही विषम। अगर सौ संख्या है तो उसमें पाँच पचास सम और पचास विषम। अगर आपके पास नब्बे संख्या है तो पैंतालीस सम होंगी, पैंतालीस विषम। अगर आपके पास दस संख्या है तो उसमें पाँच विषम होंगी, पाँच सम होंगी। अच्छे से बात आ गई। अब इसी को सॉल्व कीजिए, आंसर आ जाएगा। दो और अस्सी कितना हो जाएगा, बयासी में क्या करेंगे, दो से डिवाइड गुने कितना है चालीस। दो से मैं चालीस को कटाऊंगा, बीस बार में कट जाएगा। अब बीस का मल्टीप्लाई कर दूं मैं बयालीस से, कितना आंसर आ जाएगा, ये जीरो आ जाएगा लास्ट में। दो दूने का चार आ जाएगा, दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, तो सोलह सौ चालीस आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर है। सोलह सौ चालीस कहाँ दे रखा है, सी ऑप्शन में दे रखा है। तो मैं उम्मीद करता हूँ सभी के समझ में बात अच्छे तरीके से आ गई है, अब किसी को कोई डाउट नहीं होगा। अब देखेंगे अच्छे तरीके से अच्छा वाला प्रश्न। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है प्रथम पैंतीस विषम संख्याओं का योग क्या है। प्रथम पैंतीस, तो प्रथम पैंतीस दोस्तों पहले एक होगी, फिर तीन, फिर पाँच, फिर सात, फिर कहाँ जाएगी नौ, इस तरीके से चलती जाएगी। तो यहाँ पर जो लास्ट विषम संख्या होगी पैंतीसवीं, वो कौन सी होगी? तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं, मैंने आपको अभी अभी एक बात बताई थी कि अगर पास, अगर आपके पास सौ संख्या है तो उसमें से पचास सम होंगी, पचास विषम। अगर आपके पास अस्सी संख्या है तो उसमें से चालीस सम होंगी, चालीस विषम। अगर आपके पास सत्तर संख्या है तो पैंतीस उसमें विषम होंगी और पैंतीस ही सम होंगी। ठीक है, अगर यहाँ पर आपके पास सत्तर संख्या है तो हमेशा याद रखिएगा जितनी संख्या दी गई है उसका डबल कर लीजिए। पैंतीस संख्या दी गई तो पैंतीस का डबल कितना हो जाएगा सत्तर, तो सत्तर में क्या होगा पैंतीस आपकी विषम और पैंतीस ही क्या हो जाएंगी सम।
पैंतीस संख्या सम और पैंतीस क्या हो जाएंगे दोस्तों आपके पास विषम। समझ में आई बात? तो प्रथम पैंतीस की बात कही जाए चाहे प्रथम बीस की बात कही जाए, उसका हमेशा डबल कर दीजिए, तब आपको पता चल जाएगा कि सत्तर संख्याएं हैं आपके पास, तो उसमें पैंतीस विषम होंगी जो यहाँ दे रखी है और पैंतीस ही क्या होंगी सम। ठीक है, तो देखिए सत्तर से पहले, सत्तर तो क्या है, एक सम संख्या है, तो सत्तर से पहले विषम कौन सी आती है, आप बोलेंगे उनहत्तर आती है, सिक्सटी नाइन। तो यहाँ एक से लेकर सिक्सटी नाइन तक जाएंगे तब आपकी पैंतीस विषम संख्याएं होंगी। आपसे योग पूछ रहा है ना, तो योग आप आपसे योग पूछ रहा है तो योग आप बड़ी आसानी से बता सकते हैं। जब अंतर समान हो, एक और तीन में दो का अंतर, दो और पाँच, तीन और पाँच में दो का अंतर, पाँच और सात में भी दो का, सात और नौ में दो का अंतर जब समान चले तो मैंने क्या बताया, फर्स्ट प्लस लास्ट, लास्ट कितना है सिक्सटी नाइन, डिवाइडेड बाई टू करेंगे, जितनी संख्या हो उतने से मल्टीप्लाई कीजिए। अब एक से लेकर सिक्सटी नाइन तक कितनी संख्या है, पैंतीस संख्या ही तो है, तो पैंतीस से आप मल्टीप्लाई कीजिए। एक और सिक्सटी नाइन कितना हो जाएगा, ये सत्तर डिवाइडेड बाई दो गुने कितना, पैंतीस। अब मैं दो से काटूंगा सत्तर को पैंतीस बार में कटेगा, और पैंतीस गुने पैंतीस कितना होता है, मतलब पैंतीस का स्क्वायर। अब मुझे पैंतीस का स्क्वायर याद है तो मैं आपको बता सकता हूँ, बारह सौ पच्चीस होता है। ठीक है दोस्तों, सबकी समझ में बात आ गई, ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बारह सौ पच्चीस दे रखा है पहले ऑप्शन में। तो सभी की समझ में बात बहुत अच्छे तरीके से आ गई होगी, किसी को भी किसी प्रश्न में कोई डाउट नहीं होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है इक्यावन प्लस बावन प्लस तिरपन प्लस कहाँ तक जा रहा है दोस्तों, सौ तक जा रहा है। इक्यावन से लेकर जा रहा है दोस्तों कहाँ तक, सौ तक जा रहा है। तो उनसे पूछ रहा है आपका योग क्या होगा, योग पूछ रहा है। बहुत आसान है दोस्तों, क्योंकि तरीका आपने सीख लिया है इसलिए आसान है। तो योग निकालने का मैंने आपको क्या तरीका बताया, फर्स्ट प्लस लास्ट। तो यहाँ पर फर्स्ट कितनी संख्या है इक्यावन, प्लस लास्ट कितनी संख्या आप बोलेंगे सौ, डिवाइड कितने से करते हैं, दो से करते हैं, और मल्टीप्लाई करेंगे जितनी संख्या है उतने से। तो इक्यावन से लेकर सौ तक कितनी संख्या होंगी, आप जानते हैं कि सौ संख्याओं में क्या होता है, एक से लेकर पचास तक तो पचास, फिर यहाँ के बाद इक्यावन से आगे बढ़ेंगे सौ तक तो फिर पचास हो जाएंगी। तो इक्यावन से लेकर सौ तक कितनी संख्या होती हैं, आप कहेंगे सर पचास, और संख्याएं लगातार हैं इसलिए पचास होंगी। अगर सम संख्या या विषम संख्या की बात होती तब उसमें क्या होता, आधी सम और आधी विषम। अब देखिए यहाँ पर सॉल्व कीजिए, इक्यावन प्लस सौ करेंगे तो ये आपका एक सौ इक्यावन बट्टे में दो गुने पचास, दो से काटूंगा पचास को, ये कट जाएगा दोस्तों पच्चीस बार में। अब पच्चीस का मल्टीप्लाई एक से करूंगा पच्चीस ही रहेगा तो पच्चीस का पाँच आ जाएगा, कैरी का दो।
पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और कैरी का दो जोड़ेंगे एक सौ सत्ताईस, एक सौ सत्ताईस का सात, कैरी का आपका बारह आ जाएगा। पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस में जोड़ेंगे बारह तो कितना हो जाएगा, सैंतीस हो जाएगा। थ्री सेवन सेवन फाइव ये आपके प्रश्न का सही आंसर है। थ्री सेवन सेवन फाइव कहाँ दे रखा है, सी ऑप्शन में दे रखा है। ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ सबकी समझ में प्रश्न बहुत अच्छे तरीके से दोस्तों आ गया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर प्लस चार का square dot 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 कहाँ तक जा रहा है, साठ के स्क्वायर का, और योग पूछ रहा है आपसे क्या होगा। अब इस बार दोस्तों स्क्वायर में दे रखा है तो प्रश्न को थोड़ा कठिन करके दिया गया है, लेकिन कोई बात नहीं, हम तरीका आपको बताएंगे। प्रश्न आएगा पाँच सेकंड में, ठीक है। तो देखिए जब स्क्वायर वाला हो या फिर क्यूब वाला हो तो उसके लिए थोड़े फॉर्मूले लगते हैं। तो मैं आपको सबसे पहले फॉर्मूला बता देता हूँ। इन प्रश्नों का अगर आपको योग ज्ञात करना तो फॉर्मूला क्या होता है, n into n plus one, ठीक है, into two n plus one divided by कितना रहता है, छः रहता है, ठीक है दोस्तों। ये फॉर्मूला है इन प्रश्नों को सॉल्व करने का। अब देखिए एन आपका कितना है, कहाँ तक जा रहा है, साठ तक, तो एन आपका कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा, ठीक है, इंटू एन आपका कितना है, साठ, साठ में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, इकसठ हो जाएगा, ठीक है, इंटू एन आपका साठ है, साठ का मल्टीप्लाई दो से होगा एक सौ बीस, एक सौ बीस में एक जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा एक सौ इक्कीस, और डिवाइड में कितना है दोस्तों, छः चल रहा है आपका ये वाला। अब मैं छः से कटा दूंगा साठ को तो दस बार में ये कटेगा, ठीक है। करना क्या है, इकसठ का और एक सौ इक्कीस का हमको मल्टीप्लाई करना है तो कर देते हैं। इकसठ का मल्टीप्लाई एक से करूंगा तो मैं इकसठ ही रहेगा, तो इकसठ का एक कैरी का कितना आ जाएगा आपका, छः आ जाएगा, ठीक है। अब इकसठ का मल्टीप्लाई दो से करूंगा तो एक सौ बाईस, एक सौ बाईस में कैरी का छः जोड़ूंगा तो कितना हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस, तो एक सौ अट्ठाईस का आठ आ जाएगा, कैरी का कितना आ जाएगा बारह। अब इकसठ का मल्टीप्लाई एक से करूंगा तो इकसठ ही रहेगा, इकसठ में बारह जोड़ूंगा कितना हो जाएगा तिहत्तर हो जाएगा। इन दोनों का मल्टीप्लाई हो गया। अब क्या करना है, इसका मल्टीप्लाई दस से करना है, तो दस से मल्टीप्लाई करने का मतलब क्या है, इसमें बस आप एक जीरो लगा दीजिए, तो तिहत्तर आठ सौ दस ये आपके प्रश्न का क्या आ जाएगा, बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा तिहत्तर आठ सौ दस, ये दे रखा है डी ऑप्शन में। उम्मीद करता हूं दोस्तों सभी की समझ में बात बहुत अच्छे तरीके से आ गई होगी और प्रश्न में कोई भी डाउट आपके लिए नहीं छोड़ा गया है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है दो की पावर दो प्लस दो की चार की पावर दो प्लस छः की पावर दो कहाँ तक जा रहा है, अठारह की पावर दो प्लस बीस की पावर दो का योग। अब आप यहाँ पर संख्याओं को ध्यान से देखेंगे तो आपको क्या दिखाई दे रहा है, सम संख्याएं दिखाई दे रही हैं। जो प्रश्न है वो सम संख्या वाला है इस बार। तो इसके लिए भी दोस्तों एक फॉर्मूला होता है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ n into n minus n plus one into n plus two. ये दोस्तों फॉर्मूला होता है, डिवाइडेड बाई सिक्स रहता है, कुछ भी अलग नहीं है, बस पिछले फॉर्मूले में जो था वो यहाँ पर टू एन था और प्लस वन था, ठीक है। और यहाँ पर बस इतना है कि यहाँ पर एन है, जो टू था वो यहाँ पर आ गया, और ज़्यादा चेंज नहीं है, बस इसी फॉर्मूले में रख दीजिए। एन कितना है दोस्तों आपका बीस हो जाएगा, तो मैं यहाँ पर आपका एन बीस रख दूंगा, इंटू बीस एन है, बीस में एक जोड़ूंगा इक्कीस हो जाएगा, इक्कीस रख दो इंटू एन बीस है, बीस में दो जोड़ूंगा तो बाईस हो जाएगा, और डिवाइडेड बाई कितना है, डिवाइड बाई आपका छः, ठीक है। अब इसी को सॉल्व कर लेंगे, आपके प्रश्न का क्या आ जाएगा, बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा, ठीक है। तीन से कटा लूँ पहले मैं, दो बार में ये कटेगा, तीन सत्ते इक्कीस ये कटेगा, कट गया दोस्तों। अब यहाँ पर क्या करना है, इसको सॉल्व कर लेंगे, आंसर आपके प्रश्न का आ जाएगा, ठीक है। देखिए कैसे, पहले इन दोनों का मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है। इन दोनों का मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सात दूने का चौदह का चार, कैरी का वन, ठीक है। सात दूने का चौदह और कैरी का वन कितना हो जाएगा, पंद्रह। इन दोनों का मल्टीप्लाई हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर बटे में दो है तो मैं दो से क्या करूंगा, इस बीस को काट लूंगा दस बार में, ठीक है। इन दोनों का मल्टीप्लाई हो गया, एक सौ चौवन आया। अब मैं दस का मल्टीप्लाई कितने से कर दूंगा, एक सौ चौवन से, तो एक सौ चौवन से करूंगा दस का मल्टीप्लाई, इसका मतलब एक जीरो लगाना है बस। आगे आपके प्रश्न का सही आंसर पंद्रह सौ चालीस, और ये दे रखा है आपके बी ऑप्शन में। सबकी समझ में प्रश्न दोस्तों आ गया होगा, किसी को भी कोई डाउट नहीं है, कोई डाउट नहीं होगा, बस संख्याएं कटानी ही तो हैं। मैंने तीन से छः को कटाया दो बार में, तीन से इक्कीस को कटाया सात बार में, फिर मैंने दो से कटा दिया बीस को दस बार में, सात का बाईस से पहले मल्टीप्लाई किया तो एक सौ चौवन आया, फिर एक सौ चौवन का मल्टीप्लाई दस से करेंगे तो एक जीरो ही तो बढ़ जाएगा, बस आंसर आ गया। सबकी समझ में प्रश्न आ गया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है एक का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, सात का स्क्वायर, पच्चीस का स्क्वायर तक जा रहा है, इनका योग पूछ रहा है आपसे क्या होगा। अब संख्याओं को ध्यान से देखेंगे तो संख्याएं कैसी चल रही हैं, विषम संख्याएं आपकी चल रही हैं। तो क्या फॉर्मूला होता है, n into n plus one into n plus two divided by कितना होता है, सिक्स होता है। यही फॉर्मूला मैंने आपको पिछले क्वेश्चन बताया सम के लिए, और यही होता है आपका दोस्तों विषम के लिए, दोनों के लिए एक ही फॉर्मूला है। तो n कितना रहेगा, पच्चीस रहेगा, तो पच्चीस रखिए, इंटू n आपका पच्चीस है, पच्चीस में एक जोड़ेंगे छब्बीस हो जाएगा, इंटू n आपका पच्चीस है, पच्चीस में दो जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, आप कहेंगे सर सत्ताईस, और बटे में कितना है आपका छः है, ठीक है। अब मैं तीन से छः को कटाऊंगा दो बार में, और तीन से सत्ताईस को कटाऊंगा नौ बार में कटेगा, और दो से कटाऊंगा छब्बीस को, ये कट जाएगा तेरह बार में। अब इन तीनों संख्याओं पर आपस में मल्टीप्लाई कर लीजिए, आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब मैं इनका मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना आएगा, पच्चीस का मल्टीप्लाई पहले तेरह से कर लेता हूं, ठीक है। पच्चीस त्रिक का कितना होता है पिचहत्तर, तो पिचहत्तर का पाँच, कैरी का सात, फिर पच्चीस एकम पच्चीस और कैरी का सात उसमें जोड़ देंगे, पच्चीस में सात जोड़ेंगे कितना आ जाएगा बत्तीस, तो ये तीन सौ पच्चीस हो गया।
अब मल्टीप्लाई कितने से करना है, नौ से करना है। नौ पंचे पैंतालीस का पाँच, कैरी का चार रहेगा। नौ दुने का अठारह, कैरी का चार कितना, बाईस, बाईस का दो, कैरी का दो। नौ दु नौ त्रिक का सत्ताईस, सत्ताईस में कैरी का दो जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, उनतीस। तो उनतीस पच्चीस किस ऑप्शन में है, आप बोलेंगे सर बी ऑप्शन में है। ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूं सभी को समझ में अच्छे तरीके से प्रश्न आ गया होगा, किसी को कोई डाउट प्रश्न में नहीं होना चाहिए। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है एक का क्यूब प्लस दो का क्यूब, तीन का क्यूब, चार का क्यूब कहाँ तक जा रहा है, बीस के क्यूब तक जा रहा है, इसका योग पूछ रहा है। अब स्क्वायर वाला नहीं है दोस्तों, अब आपसे पूछा गया है क्यूब वाला। तो क्यूब वाले के लिए दोस्तों जो फॉर्मूला होता है वो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, n into n plus one divided by two, इसका पूरे का क्या होता है, होल स्क्वायर होता है। ठीक है, समझ में आ गई बात। अब देखिए एन कितना है आपका, बीस है, तो मैं क्या करूंगा यहाँ बीस लिखूंगा, इंटू एन बीस है, बीस में एक जोड़ूंगा कितना हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा, डिवाइड बाई कितना है, दो है, और इस पूरे का क्या दे रखा आपको, होल स्क्वायर। ठीक है, अब देखिए दो से कटाऊंगा बीस को, ये कटेगा दस बार में। क्लियर। अब क्या हो गया, दस गुने इक्कीस हुआ, दस गुने इक्कीस और पूरे का क्या हो गया, होल स्क्वायर। समझ में आई बात। मतलब दस का भी स्क्वायर करना है और आपको इक्कीस का भी करना है। तो दस का मैं स्क्वायर करूंगा कितना आ जाएगा, सौ, और इक्कीस का मैं स्क्वायर करूंगा तो कितना आ जाएगा, गुने का साइन है, इक्कीस का स्क्वायर करेंगे तो चार सौ इकतालीस। ठीक है, और दोनों का क्या दे रखा है, गुना, तो गुना कर दीजिए बस। दो जीरो है तो चार सौ इकतालीस में क्या होगा, दो जीरो ही तो लग जाएंगे, बस आंसर आ जाएगा। ठीक है, किस ऑप्शन में दे रखा है, आप कहेंगे सर बी ऑप्शन में, बिल्कुल सही कर दीजिए इसी को, तो मैंने इसी को सही कर दिया। सबकी समझ में प्रश्न बहुत अच्छे तरीके से आ गया होगा, किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा। पहली बार अगर आप वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपके एग्जाम की तैयारी अच्छे से हो सके। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।